Hello students and welcome back to my channel once again. Today's video is very important for every student जो भी यहाँ पर NEET as well as board examination की प्रिपरेशन कर रहे हैं, उन सभी के लिए वीडियो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, तो प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। I know आप सभी जब भी किसी वीडियो को सर्च कर रहे हो स्टडीज़ से रिलेटेड, तो आप यही सोचते हो कि आपकी जो कोर बुक है यानी कि आपकी जो NCERT है उसको कोई आपको बहुत अच्छे से समझा दे, उसके कंसेप्ट को बहुत अच्छे से समझा दे, प्लस NCERT की लाइन बाय लाइन कोई आपको समझाए, राइट। तो आप लोगों की वो सर्च जो है यहाँ पर आकर ख़त्म होती है। इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को NCERT की लाइन बाय लाइन समझाने वाली हूँ। आज का हमारा चैप्टर है chapter number 12, biotechnology and its application. ये हमारा पार्ट सेकंड है, पार्ट वन ऑलरेडी अपलोडेड है। अगर आपने नहीं देखा है तो प्लीज़ उस वीडियो को ज़रूर देखें क्योंकि आधा चैप्टर हम ऑलरेडी कवर कर चुके हैं। डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर मैं आपको पार्ट वन की लिंक ऑलरेडी प्रोवाइड कर दूंगी, तो आप उसे ज़रूर पढ़िए ताकि आपको पार्ट सेकंड और ज़्यादा अच्छे से समझ में आए, आपकी अंडरस्टैंडिंग जो है चैप्टर की वो और ज़्यादा बढ़े। प्लस अगर आप लोग नीट एंड boards की तैयारी कर रहे हो तो प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लो, because यहाँ पर मैं आपके लिए चैप्टर वाइज एमसीक्यू, उसके साथ साथ इसी तरीके से चैप्टर वाइज एक्सप्लेनेशन वो भी NCERT का लेकर के आने वाली हूँ इस चैनल पे, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। प्लस अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो लाइक और शेयर करना ना भूलें। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले मेरे पास आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है, आप एक बार उसे सुन लो, उसके बाद हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
अनअकैडमी पर आपके boards की प्रिपरेशन बहुत ही ज़्यादा अच्छे तरीके से और बहुत ही ज़्यादा एक्सपर्ट टीचर्स के द्वारा करवाई जाती है। सबसे पहले मैं आपको अनअकैडमी सब्सक्रिप्शन के फ़ायदे के बारे में बताना चाहूँगी, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। देखो, ये एक ऐसा टाइम है जहाँ पर आप लोग काफ़ी ज़्यादा कंफ्यूज हो कि आप क्या पढ़ोगे और क्या नहीं पढ़ोगे, चाहे वो neet 2021 के लिए हो या फिर आपके बोर्ड एग्जामिनेशन के लिए हो। और ये एक ऐसा टाइम है जहां पर आप सोच रहे हो कि कब पढ़ना शुरू करें, तो मैं आपको कहना चाहूंगी कि अपनी प्रिपरेशन अभी से आप स्टार्ट कर दें और उसका सोर्स जो है कि आप कहाँ से पढ़ें, क्योंकि सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके माइंड में यही आता है कि क्या पढ़ें और कहाँ से पढ़ें, किससे पढ़ें, ठीक है। एक टीचर चाहिए होता है आपको, तो आपको अनअकैडमी के प्लेटफॉर्म पर ऐसे बहुत सारे बहुत ज़्यादा एक्सपर्ट टीचर्स मिल जाएंगे जो आपको बहुत अच्छे से आपके एग्जामिनेशन की प्रिपरेशन करवाएंगे। सो डरना बिल्कुल नहीं है, बिल्कुल हिम्मत के साथ काम लेना है और अपनी प्रिपरेशन आज से और अभी से शुरू कर देनी है। तो देखो, अनअकैडमी सब्सक्रिप्शन के कुछ फायदे हैं। लाइव क्लासेस यहाँ पर होती हैं, आप लाइव इंटरैक्ट कर सकते हो टीचर के साथ। उसके बाद यहाँ पर लाइव पोल्स होते हैं, यानी कि एमसीक्यूज आपको करवाए जाते हैं, और लीडर बोर्ड यानी कि कौन से एमसीक्यूज किसने अटेम्प्ट करे और कौन सबसे ज्यादा आगे चल रहा है, ठीक है। एक तरीके का कंपटीशन, हेल्दी कंपटीशन यहाँ पर क्रिएट होता है। उसके बाद आपको टेस्ट सीरीज भी मिलती है, उस टेस्ट सीरीज के बेसिस पे एनालिसिस भी क्रिएट किया जाता है। ओके, now इस सब के बाद जब आपने सारे lectures अटेंड कर लिए, आपने टेस्ट दे दिए, उसके बाद आपके मन में पक्का कोई ना कोई डाउट्स होंगे, राइट। तो उन डाउट्स को क्लियर करने के लिए स्पेशल डाउट क्लियरिंग सेशन भी रखे जाते हैं। नाउ अब आपने ये तो देख लिया कि अनअकैडमी पर किस तरीके से पढ़ाया जाता है, अब पढ़ा कौन रहा है, अनअकैडमी पर बहुत ही इंपॉर्टेंट, बहुत ही एक्सपर्ट जो टीचर्स हैं वो आपको पढ़ा रहे हैं, जिनके पास बहुत सालों का एक्सपीरियंस है और आप उनसे अपने एग्जामिनेशन के लिए पढ़ सकते हैं। नाउ इतना सब कुछ हो गया, लेकिन ये अनअकैडमी मिलेगा कहाँ पर, ठीक है? तो ये आपको आपके एंड्रॉयड मोबाइल पर, आईओएस मोबाइल पर आप अपने प्ले स्टोर पर जा सकते हैं। वहां पर आपको सर्च करना है अनअकैडमी लर्निंग ऐप और उसे आपको इंस्टॉल कर लेना है। उसके बाद आपको उसके डैशबोर्ड में जाकर प्लस पर क्लिक करना है। आफ्टर दैट आप यहाँ पर देख सकते हो काफ़ी सारी कैटेगरी हैं, जैसे कि neet हो गया, ठीक है, CBSE class 9 हो गया, 10, 11, 12, जेई, इन सभी के लिए आपको यहाँ पर मिल जाएगा कंटेंट और आपकी हर एक तरीके के एग्जामिनेशन के लिए प्रिपरेशन करवा दी जा सकती है। ओके, सो उसके बाद जैसे ही आप अपना गोल सिलेक्ट करोगे, चाहे आप जिस भी एग्जामिनेशन के लिए प्रिपरेशन कर रहे हो, उसके बाद आपको गेट सब्सक्रिप्शन पर क्लिक करना है। गेट सब्सक्रिप्शन पर क्लिक करते ही आपके सामने प्लस और आइकॉनिक जो कोर्सेज हैं वो आ जाएंगे और उसकी पेमेंट के लिए भी आपसे पूछा जाएगा। तो इसके मैं आपको फायदे बता देती हूँ कि आप लोगों को नाइन, टेंथ, इलेवन, ट्वेल्थ यानी कि चार सालों के लिए फोर्टी थाउजेंड रुपीज़ में आपको ये पूरा कोर्स मिल रहा है चार साल के लिए। जहां आप कोचिंग इंस्टीट्यूट्स में दो ढाई लाख रुपए एक साल के पे करते हो, वहीं यहाँ पर चार साल के लिए आपको only and only forty thousand rupees pay करने हैं। और अगर आप लोग टेंथ, इलेवन, ट्वेल्थ के लिए प्रिपेयर कर रहे हो तो आपको सिर्फ थर्टी टू थाउजेंड पे करना है। ओके, नाउ अगर आप लोगों को इसमें डिस्काउंट चाहिए तो आप लोग मेरा कोड WINBOARDS जो है वो यूज कर सकते हो और उससे आपको काफी सही डिस्काउंट इसमें मिल जाएगा। क्लियर? नाउ काफी ऐसे बच्चे होंगे जो एक साथ इतना सारा अमाउंट नहीं पे करेंगे, राइट? आपके मन में डाउट्स होंगे कि यार कैसा पढ़ाते हैं, किस तरीके का प्लेटफॉर्म है और किस तरीके का कंटेंट मिलेगा और आपसे इंटरैक्ट किया जाएगा या नहीं किया जाएगा। तो उस सब चीज़ों के बारे में भी कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। आप फ्री कंटेंट को भी अनलॉक कर सकते हो। आपके पास बहुत सारे जो सोर्सेज हैं वो यहाँ पर अवेलेबल हो जाएंगे। फ्री कंटेंट को आपको कैसे अनलॉक करना है, अगर आप अभी पे नहीं करना चाहते हो, पहले ट्रायल वर्जन यूज करना चाहते हो, तो फ्री में आपको बहुत सारे लेक्चर्स और बहुत सारे डाउट सेशन, बहुत सारी टेस्ट सीरीज आपको मिल जाएंगी। आपको सिर्फ सिंपल लॉग इन करना है, सेम प्रोसीजर है, गोल पे क्लिक करना है, देन मेन्यू बटन में जाकर आपको कॉर्नर पे स्पेशल का ऑप्शन मिलेगा। उस स्पेशल के ऑप्शन पे क्लिक करते ही आपको इनवाइट कोड पर क्लिक करना है और इनवाइट कोड में आपको मेरा कोड यानी कि WINBOARDS पर क्लिक करना है। जैसे ही आप WINBOARDS यहाँ पर एंटर करोगे और अनलॉक पे क्लिक करोगे, आपको फ्री बहुत सारे फैसिलिटीज, बहुत सारी बेनिफिशियल फैसिलिटीज आपको मिल जाएंगी और आप यहाँ पर अपनी प्रिपरेशन शुरू।
ओके गाइस, सो चलो इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आप लोग मुझे किसी भी अपडेट के लिए यहाँ पर Instagram as well as Telegram पर फॉलो कर सकते हो। दोनों ही सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स के लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हैं, आप यहाँ पर किसी भी तरीके से मुझसे कनेक्ट कर सकते हो। आप चाहो जो भी आपके डाउट हैं, क्वेश्चन हैं, आप मुझसे यहाँ पर पूछ सकते हो। तो चलो वीडियो को शुरू करते हैं। लास्ट हमने जो टॉपिक पढ़ा था वो था हमारा जीन थेरेपी, ठीक है, कि किस तरीके से हम रिमूव कर रहे हैं, किस तरीके से एक पर्टिकुलर डिफेक्टिव जीन को रिमूव करके हम उसके अंदर सही जीन एंटर करवा रहे हैं, वही होती है हमारी जीन थेरेपी। अब हम करेंगे अबाउट मॉलिक्यूलर डायग्नोसिस। तो मॉलिक्यूलर डायग्नोसिस की जब हम बात करेंगे, इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है कि बीमारियों का पता लगाएंगे कि किस तरीके से आ, हमारी जो बीमारियां हैं वो हो रही हैं, उसका पता लगाएंगे, ठीक है। और उसका पता कैसे लगाएंगे? Biotechnology की हेल्प से। So you know that for effective treatment of disease, किसी भी डिजीज का ट्रीटमेंट करने के लिए, उसका इलाज करने के लिए उसका अर्ली डायग्नोसिस होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है। कि अगर शुरुआती दौर में ही आपको पता चल गया कि आपको ये बीमारी है तो उसका अर्ली डायग्नोसिस हो जाएगा और आप उसके लिए सही ट्रीटमेंट लेकर के आ पाओगे, राइट। तो अर्ली डायग्नोसिस ज़रूरी है, plus understanding its pathophysiology is very important. Now pathophysiology का मतलब क्या हुआ? अगर आपकी बॉडी में कोई बैक्टीरिया जो है, कोई पैथोजन जो है, वो आपकी बॉडी में कोई डिजीज़ कॉज कर रहा है, तो सबसे पहली चीज़ तो ये होती है कि आपको पहले पता चल जाए उस डिजीज़, जब वो डिजीज़ होनी शुरू हुई है उसके अर्लियर स्टेज में ही आपको पता चल जाए कि ये डिजीज़ आपकी बॉडी में हो चुकी है, तो आप उसका ट्रीटमेंट करवा सकते हो। लेकिन ट्रीटमेंट भी कब करवा सकते हो? जब आपको ये पता चले कि ये डिजीज़ आखिर हो कैसे रही है, ये पैथोजन आखिर वर्क कैसे कर रहा है। अगर वो पैथोजन प्रोटीन बनाकर आपकी बॉडी के अंदर डिजीज़ फैला रहा है तो आप क्या करोगे? उस प्रोटीन का बनना रोक दोगे, है ना। अगर वो पैथोजन आपकी किसी ऑर्गन के अंदर एंटर कर रहा है, पेनिट्रेट कर रहा है, तो आप उस ऑर्गन का, सॉरी, उस पैथोजन का उस ऑर्गन के अंदर पेनिट्रेशन बंद कर दोगे। तो इस तरीके से आप उसके खिलाफ कोई ना कोई तरीका लेकर के आओगे, लेकिन कब लेकर के आ पाओगे? जब आपको उसकी पैथोफिजियोलॉजी पता हो, राइट। नाउ हम कुछ कन्वेंशनल मेथड का यूज़ करके डायग्नोसिस कर सकते हैं, बीमारियों का पता लगा सकते हैं, जैसे कि सीरम और यूरिन एनालिसिस जैसे कुछ मेथड हैं। लेकिन सीरम और यानी कि ब्लड का जो आप सैंपल लेते हो, यूरिन का एनालिसिस करते हो, इसके अंदर ना जब आप लेते हो इस पर्टिकुलर सैंपल को तो पैथोजन का अमाउंट इतना ज़्यादा नहीं होता है, राइट। और अगर इतना ज़्यादा अमाउंट नहीं है तो कभी कभी फॉल्स यहाँ पर रिजल्ट आ सकते हैं, हो सकता है पैथोजन उस पर्टिकुलर सैंपल में ना आए, राइट। तो इससे क्या होगा, डिटेक्शन नहीं हो पाएगी, डिटेक्शन नहीं हो पाएगी तो ज़्यादा ये इफेक्टिव मेथड्स नहीं होते हैं, राइट। सो अर्ली डिटेक्शन नहीं हो पाएगा, पहली चीज़ तो early detection is not possible, क्योंकि बॉडी में वो पैथोजन अभी होना शुरू हुआ है, सिम्टम्स नहीं शो कर रहा है। हमें कब पता है हमें कोई बीमारी हो रही है? जब हमें सिम्टम्स शो होते हैं। लेकिन कई ऐसी बीमारियां होती हैं जिनके स्टार्टिंग में सिम्टम्स शो ही नहीं होते, है ना। तो जब आपको सिम्टम्स ही शो, जैसे कैंसर हो गया, आपको सिम्टम्स ही शो नहीं हो रहे, तो आप क्या ब्लड के एनालिसिस से, यूरिन के एनालिसिस से आप लोग पता लगा पाओगे कि आपके, आपकी बॉडी के अंदर ये पर्टिकुलर कंडीशन है, आपकी बॉडी के अंदर आ, ये पर्टिकुलर बीमारी है? नहीं पता लगा पाओगे, क्योंकि हो सकता है कि वो पर्टिकुलर पैथोजन जो है वो इतना जल्दी रैपिडली डिवाइड ना कर रहा हो, तो उसका जो पर्टिकुलर पैथोजन का जो सेल है वो आपका यूरिन में या ब्लड के सैंपल में ना आ पाया हो, है ना।
तो इसलिए यहाँ पर सीरम और यूरिन एनालिसिस यानी कि ऐसे कन्वेंशनल मेथड से अर्ली डिटेक्शन जो है डिजीज़ का वो पॉसिबल नहीं है। लेकिन किस पर्टिकुलर मेथड से हम अर्ली डिटेक्शन कर सकते हैं डिजीज़ का? By the help of recombinant DNA technology, जो कि हमने प्रिंसिपल्स biotechnology के प्रिंसिपल्स, प्रिंसिपल्स वाले चैप्टर में पढ़ा है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर लिंक है उस वीडियो का, आप ज़रूर देखो। पूरा चैप्टर मैंने इसी तरीके से NCERT लाइन बाय लाइन वहाँ पर भी पढ़ाया है, राइट। तो सबसे पहले रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी बहुत हेल्पफुल होती है, फिर आपका पीसीआर यानी कि पॉलीमरेज चेन रिएक्शन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, और उसके बाद आपका एक नया नाम यहाँ पर आया है एंजाइम लिंक्ड इम्यूनोसॉर्बेंट एसे यानी कि एलाइसा का टेस्ट। ये कुछ ऐसे टेक्निक्स है, कुछ ऐसे पर्टिकुलर, अ, टेक्निक्स हैं जिनको आप यूज कर सकते हो for the purpose of early diagnosis, ठीक है। अगर आप लोगों को याद होगा तो पीसीआर में हम क्या करते थे, किसी को याद है? सबसे पहले हम डीनेचुरेशन देखते थे, राइट। सबसे पहले हम क्या करते थे, डीनेचुरेशन कराते थे। डीनेचुरेशन के बाद वहां पर एनीलिंग होती थी। क्या होती थी? एनीलिंग होती थी। एनीलिंग में हम क्या करते थे, प्राइमर को अटैच करते थे। यहाँ पर प्राइमर अटैच कर दिया, यहाँ पर प्राइमर अटैच कर दिया, दोनों एंड्स पे प्राइमर अटैच करते थे। और जब प्राइमर अटैच करते थे तो प्राइमर यहाँ पर क्या करेगा, सिंथेसिस शुरू कर देता था स्ट्रैंड का। और जब स्ट्रैंड का सिंथेसिस शुरू हो जाता था उसको हम कहते थे पॉलीमराइजेशन। और इस पर्टिकुलर प्रोसेस को डीनेचुरेशन, एनीलिंग, देन पॉलीमराइजेशन, ये तीनों के तीनों स्टेप्स को अगर आप बार बार रिपीट कराओगे तो उसे कहते हैं एम्प्लीफिकेशन। आप उसको एम्पलीफाई कर रहे हो। तो अगर आप इसकी 30 साइकिल्स तक भी कराते हो तो अराउंड, अ, आपके कितने आ जाएंगे, 3 मिलियन टाइम्स आपके जो, अ, जीन है वो यहाँ पर एक्सप्रेस होंगे। तो आपने क्या किया, तो इसका मतलब क्या हुआ कि पीसीआर के थ्रू अगर वो पर्टिकुलर जीन, पर्टिकुलर पैथोजन ती-, तीन, तीन सौ मिलियन या 3 मिलियन टाइम्स अगर वो बन रहा है तो आप ये देख सकते हो कि किसी ना किसी जीन में तो वो पर्टिकुलरली प्रेजेंट हो गई और उससे आप उसको अर्ली डिटेक्शन कर सकते हो, राइट। तो वही यहाँ पर लिखा हुआ है दैट, एक second, that the presence of pathogen, colour बहुत गंदा वाला आ गया है, हम अच्छा वाला कलर लेते हैं। द प्रेजेंस ऑफ पैथोजन यानी कि बैक्टीरिया, वायरस, ये सब जो है ये नॉर्मली हमें तभी पता लग सकते हैं जब, अ, जो हमारा पैथोजन है उसने कोई ना कोई सिम्टम शो किया हो बॉडी के अंदर, और इस टाइम तक जो कंसंट्रेशन होती है पैथोजन की वो ऑलरेडी बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी होती है। कैंसर जब आपको थर्ड स्टेज में पता चल रहा है तो आप सोच सकते हो कि उसका क्योर पॉसिबल है। बहुत कम केसेस में क्योर पॉसिबल होता है, क्योंकि उस टाइम तक जब तक आपको पता चला है कि भाई कैंसरस सेल आपकी बॉडी में बनने शुरू हो चुके हैं, जब तक आपको पता चला है तब तक उसका नंबर बहुत ज्यादा बढ़ चुका है, ठीक है। तो अर्ली डिटेक्शन नहीं हो पाई, तो दिस पैथोजन, इस पैथोजन की जो कंसंट्रेशन है, जो नंबर है, वो ऑलरेडी बहुत ज्यादा अमाउंट में हमारी बॉडी के अंदर प्रेजेंट है, ठीक है। However very low concentration of bacteria और वायरस At a symptom at, at a time when the symptoms of the disease are not visible can be detected by amplification of nucleic acid by PCR. आप डीएनए को या आरएनए जो भी है, जो भी न्यूक्लिक एसिड को आप ले रहे हो, उसको आप एम्पलीफाई करो पीसीआर के थ्रू। कैसे करते हैं मैंने आपको बता दिया, डीनेचुरेशन, फिर आप प्राइमर ऐड करते हो यानी कि एनीलिंग होती है, देन आपका पॉलीमराइजेशन होता है। इसको बार बार कराते रहो, इसको बार बार कराते रहोगे तो न्यूक्लिक एसिड में आपको पता चल जाएगा उस पर्टिकुलर बैक्टीरिया या वायरस के बारे में, और उसकी वजह से आप क्या कर पाओगे, जल्दी इस पर्टिकुलर डिजीज का पता लगा पाओगे, अर्ली डायग्नोसिस कर पाओगे, right. So PCR is now routinely used. PCR को हम किस में यूज करते हैं, एचआईवी के पता लगाने में यूज करते हैं, एड्स के पेशेंट में एचआईवी पता लगाने के लिए करते हैं। इसको हम यूज करते हैं by, uh, to detect mutation in gene, कि किस जीन के अंदर म्यूटेशन हो रही है हम इसका पता लगाने के लिए भी करते हैं। नाउ इसका मतलब क्या हो गया भाई, म्यूटेशन कैसे पता लगा सकता है? आपके मन में क्वेश्चन आया कि मैम ये म्यूटेशन कैसे पता लगा सकता है। समझ लो एक पर्टिकुलर स्ट्रैंड है A T G C A T, ठीक है, और जो दूसरा स्ट्रैंड बना है वो कुछ ऐसा बना है टी ए, यहां पर जी की जगह टी बन गया, ठीक है, नहीं टी मत बनाओ यहाँ पर, एक सेकेंड मैं आपको अच्छे से समझाती हूँ ये चीज, ठीक है। दूसरी वाली कंडीशन में क्या बन गया, दूसरी वाली कंडीशन में यहाँ पर क्या बना, सी बना, राइट, और क्या बनेगा, और क्या बनेगा, यहाँ पर ए बना लो, ठीक है, यहाँ पर क्या बन जाएगा, अब यहाँ पर आ गया आपका टी, समझ लो यहाँ पर आपका टी ए टी। अब मुझे एक चीज बताओ, ये आपका प्रोब होगा, ये आपका प्रोब होगा, राइट, ये आपका प्रोब जो आपने बाहर से खुद से बनाया है, लेकिन आपकी बॉडी के अंदर जो आपका डीएनए का सीक्वेंस है उसके अपोजिट कुछ इफेक्ट हुआ। क्या हुआ, इफेक्ट हुआ। नाउ इफेक्ट का मतलब मैं क्यों कह रही हूं यहाँ पर, एक सेकेंड, आई गेस मैंने उल्टा बोला है ना, मैंने आई गेस उल्टा बोल दिया, वेरी सॉरी फॉर दैट। मैं वापस से आपको ना अच्छे से बनाकर दिखाती हूँ। समझ लो एक कंडीशन है A T G C A T A, ठीक है, ये आपका एक सीक्वेंस है। नाउ जो दूसरा सेल का सीक्वेंस है वो कुछ ऐसा बन गया A T G C G T A, ठीक है। अब यहाँ पर आप क्या देख रहे हो कि ये सीक्वेंस तो गलत है ना, ये इसका कॉम्प्लीमेंट्री है ही नहीं, इसका मतलब यहाँ पर म्यूटेशन हुआ है। अब इसका पता कैसे लगाओगे आप कि म्यूटेशन हुआ है? पता ऐसे लगाओगे कि आप अलग से, आप अलग से एक और ऐसा सीक्वेंस बनाओगे जो कि बाइंड कर सके, जो क्या कर सकेगा, बाइंड कर सकेगा T A C G T A T, ठीक है। तो क्या होगा, ये टी ए टी इसके साथ जाकर बाइंड कर जाएगा, ठीक है, ये टी ए सी इसके साथ जाकर बाइंड कर जाएगा और जी और सी आपस में बाइंड करेंगे। तो ये हमने जो बाहर से एक स्ट्रैंड एंटर करवाया है जिसको हम प्रोब कहते हैं, पी आर ओ बी यहाँ पर लिखा भी हुआ है, इसको जब हम इसके अंदर क्या कराएंगे, इसके अंदर क्या कराएंगे, इंट्रोड्यूस करवाएंगे, तो ये हमारे किसके साथ, स्ट्रैंड के साथ बाइंड कर जाएगा। और हमारे प्रोब ने यहां पर गलती देखी, प्रोब ने देखा यार यहां पर तो मैं बाइंड नहीं कर सकता क्योंकि यहां पर तो गलती थी, यहां पर तो गलती थी ना, तो इसी की वजह से इससे बाइंड नहीं करेगा, और जब बाइंड नहीं करेगा तो हमें पता चल जाएगा कि भाई इसके अंदर तो म्यूटेशन है, राइट। तो वही यहां पर लिखा हुआ है, क्या लिखा गया है यहां पर, Same condition यहाँ पर लिखी गई है कि a single a single stranded DNA आप लेते हो। हमने क्या लिया था? सिंगल स्ट्रैंडेड डीएनए ही तो लिया था। देखो ये रहा आपका सिंगल स्ट्रैंडेड डीएनए, राइट। उसको हमने एक रेडियो एक्टिव मॉलिक्यूल उसके साथ हाइब्रिडाइज कराया। रेडियो एक्टिव मॉलिक्यूल ये है, यानी कि इसको आपने अलग से बाहर से बनाया है, ठीक है। उसको आपने कॉम्प्लीमेंट्री बना दिया डीएनए के साथ, इसके साथ, ताकि ये इसके साथ बाइंड कर सके। क्लियर। अब क्या होगा, it is followed by detection using auto radiography. Auto radiography का मतलब क्या है कि जब इसके साथ ये बाइंड कर जाएगा और जिस पर्टिकुलर सीक्वेंस के साथ ये बाइंड नहीं करेगा वो चमकेगा नहीं, जिसके साथ बाइंड कर जाएगा वो तो चमकेगा, ठीक है। आप आइसोटोप्स को नेक्ड आइज से थोड़ी ना देख सकते हो, राइट। तो रे, आ, रेडियोग्राफी के टाइम पर जिसके साथ बाइंडिंग की होगी वो चमकेगा और जो नहीं चमकेगा ऑब्वियसली उसके अंदर म्यूटेशन है और आपको पता चल जाएगा कि इस पेशेंट को ये पर्टिकुलर बीमारी है, इसके अंदर, इसके सेल्स के अंदर म्यूटेशन हो रही है। The clone having the mutated gene, जिस, जिसके पास म्यूटेटेड जीन है वो तो आपको फोटोग्राफिक फिल्म पे नहीं दिखेगा, मतलब वो नहीं चमकेगा। क्यों? Because जो प्रोब है जो आपने बाहर से सीक्वेंस भेजा था वो उसके साथ बाइंड ही नहीं किया होगा म्यूटेटेड जीन के साथ, राइट। तो ऐसे आप क्या कर सकते हो, म्यूटेशन का पता लगा सकते हो। उसके बाद आता है आपका एलिसा। एलिसा बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि एलिसा के अंदर क्या होता है, एंटीजन और एंटीबॉडी का इंटरेक्शन होता है। It is based on the principle of antigen antibody reaction. जो इन्फेक्शन होगा पैथोजन के द्वारा, it can be detected by the presence of antigen, यानी कि प्रोटीन, ग्लाइकोप्रोटीन एटसेट्रा, इन सब के प्रेजेंट होने से डिटेक्ट कर सकते हो बाय देयर रिस्पेक्टिव एंटीबॉडीज। अगर उनकी किसी भी एंटीजन की रिस्पेक्टिव एंटीबॉडीज बना ली उनके अगेंस्ट, पैथोजन के अगेंस्ट, तो ऑब्वियसली आप डिटेक्ट कर पाओगे किसके थ्रू, एलाइसा टेस्ट के थ्रू, राइट। जो प्रेगनेंसी किट होती है, अब बहुत अलग एग्जाम्पल हो जाएगा, लेकिन प्रेगनेंसी किट के अंदर क्या होता है, जब उसके ऊपर आप यूरिन सैंपल डालते हो तो क्या होगा, आपकी जो एंटीजेंस प्रेजेंट थे वो उस पर्टिकुलर स्ट्रिप में प्रेजेंट एंटीबॉडी के साथ रिएक्ट करेंगे और जब वो रिएक्ट करते हैं तो क्या होगा, आपको उसके ऊपर स्ट्रिप्स देखने को मिलती हैं, राइट। और जब रिएक्ट नहीं करेंगे तो स्ट्रिप्स देखने को नहीं मिलेंगी। यही होता है आपका एलाइसा टेस्ट। इसी तरीके का होता है, ये मत सोचना यही होता है, इसी तरीके का होता है क्योंकि इसके अंदर एंटीजन और एंटीबॉडी की इंटरेक्शन होती है, ठीक है। मैंने सिर्फ इसलिए एग्जांपल दिया है ताकि आपको समझा सकूं कि किस तरीके से एंटीजन और एंटीबॉडी इंटरेक्ट करते हैं। अब आते हैं ट्रांसजेनिक एनिमल्स पे। नाउ ट्रांसजेनिक एनिमल्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है सभी के लिए समझना, क्योंकि अगर आपको याद हो तो हमने आपको पहले भी बताया था कि जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिजम्स होते हैं जिनके अंदर हम फॉरेन डीएनए को, फॉरेन न्यूक्लिक एसिड को एंटर करवाते हैं ताकि हम उनकी एक नई क्या बना सके, मॉडिफाइड ऑर्गेनिज्म बना सके। उन्हीं को हम ट्रांसजेनिक एनिमल कहते हैं। वो एनिमल जिनके पास उनका डीएनए तो है ही, ठीक है, लेकिन उस डीएनए के साथ साथ हमने उनके अंदर एक और ऐसा पर्टिकुलर जीन एंटर करवा दिया है, तो अब वो ऑर्गेनिज्म उस जीन के थ्रू अपने कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स को एक्सप्रेस कर रहे हैं, उस जीन के कैरेक्टरिस्टिक को एक्सप्रेस कर रहे हैं, तब उसे कहेंगे ट्रांसजेनिक एनिमल। जैसे कि ट्रांसजेनिक रैट्स हो गए, rabbit, pig, sheep, cow, fish, ये सभी प्रोड्यूस होते हैं with the help of transgenic technique, right. Although पूरे 95% जितने भी आपके ट्रांसजेनिक एनिमल्स हैं वो हैं माइस। अब माइस क्यों है आप सभी को पता है, कॉमन रीजन पहली बात यही है कि ज़्यादा से ज़्यादा एक्सपेरिमेंट्स जो हैं वो माइस के ऊपर होते हैं। नाउ जब इतने सारे एक्सपेरिमेंट्स माइस के ऊपर होते हैं तो बहुत ज़्यादा अमाउंट में माइस को बनाया जाता है, ठीक है। ट्रांसजेनिक एनिमल्स माइस क्रिएट किए जाते हैं ताकि उनके अंदर हम किसी भी जीन को एंटर कर सकें, और जब उस माइस के अंदर हम उस जीन को एंटर करेंगे तो हम देखेंगे कि वो माइस जो है उसके अंदर वो जीन कहाँ किस पार्ट पर जाकर रिएक्ट कर रहा है। एज वेल एज हम एक और चीज़ देखेंगे कि किस तरीके से कौन सा कैरेक्टर वो माइस हमें शो कर रहा है। जब उसके अंदर हमने जीन इंट्रोड्यूस कर दिया उसके बाद वो माइस हमें क्या कैरेक्टर शो कर रहा है, कौन सा कैरेक्टर एक्सप्रेस कर रहा है, यही होते हैं ट्रांसजेनिक एनिमल्स। अब ट्रांसजेनिक एनिमल्स को बनाने के कुछ रीजंस होते हैं, राइट। वो रीजन क्या है? पहला हो गया नॉर्मल फिजियोलॉजी एंड डेवलपमेंट। इसका मतलब क्या है कि हम किसी भी तरीके से किसी भी पर्टिकुलर तरीके को, किसी भी जीन के तरीके को कि किस तरीके से वो जीन काम कर रहा है, किस तरीके से हमारे यूज में आ सकता है, ये सब चीज़ें अगर हम पता लगाना चाहते हैं तो हम ट्रांसजेनिक एनिमल के अंदर उस जीन को डाल देंगे, और अगर वो ट्रांसजेनिक एनिमल उस पर्टिकुलर जीन को एक्सप्रेस कर रहा है तो हमें उस जीन का फिजियोलॉजिकल डेवलपमेंट पता चल जाएगा कि किस तरीके से डेवलप हो रहा है वो gene, right. So the transgenic animals can be specifically designed to allow the study of how genes are regulated, कि किस तरीके से जीन काम कर रहे हैं, हम स्पेसिफिकली किसी भी ट्रांसजेनिक एनिमल को इस तरीके से बना सकते हैं, and how they affect the normal function of the body and its development. देखो अगर आप लोगों को पता हो कि, अ, इंसुलिन जो है, ठीक है, इंसुलिन जो है अगर आप उसको निकाल दोगे बॉडी से तो क्या होगा, डायबिटिक पेशेंट हो जाता है, ठीक है, क्लियर। अगर आपने, आपको याद होगा आपने एडीए के बारे में पढ़ा था, अगर आप एडीए जीन को ही निकाल दोगे बॉडी से तो आपका इम्यून सिस्टम वर्क कर पाएगा? नहीं कर पाएगा, गड़बड़ हो जाएगी उसके अंदर, राइट। तो ऐसे हमें पता चलता है कि ये जीन ये काम करता है, इस जीन से ये काम हो सकता है, वही चीज़ हम यहाँ पर किसमें, नॉर्मल फिजियोलॉजी एंड डेवलपमेंट में जानते हैं। एग्जाम्पल है स्टडी ऑफ कॉम्प्लेक्स फैक्टर जो इन्वॉल्व होते हैं ग्रोथ में, जैसे कि इंसुलिन। इंसुलिन जो है एक तरीके का ग्रोथ फैक्टर है जिसके बारे में हम अगर पता करते हैं तो ज़्यादा हमें उसकी बारे में पता चलेगा, हम उसकी फिजियोलॉजिकल बिहेवियर को जान पाएंगे। By introducing genes from other species, दूसरी स्पीशीज से जीन लेकर हम उसको इंट्रोड्यूस कर देंगे, उससे क्या होगा, it will alter the formation of this factor, ठीक है, किस फैक्टर का, किस फैक्टर का, इंसुलिन का होना। And studying the biological effects and result, information is obtained about the biological role of the factor in the body. कि कोई भी जीन अगर आप इस पर्टिकुलर एनिमल के अंदर एंटर करवा रहे हो तो वो जीन किस तरीके से अपने आप को रिएक्ट करवा रहा है, किस तरीके से अपने आप को एक्सप्रेस कर रहा है, उससे हमें पता चल जाता है कि ये जीन किस पर वर्क करता है, राइट। उसके बाद स्टडी ऑफ डिजीज, किसी भी बीमारी के बारे में जानने के लिए भी हम ट्रांसजेनिक एनिमल्स को बनाते हैं। Many transgenic animals are designed to increase our standing our understanding of how genes contribute to the development of disease. कि भाई कैसे जीन, देखो आप कैंसर को जानते हो, बहुत अच्छे से जानते हो। कैंसर का मतलब क्या होता है, जब म्यूटेशन होती जाती है, होती जाती है, होती जाती है, ठीक है। अब अगर उस पर्टिकुलर किसी भी जीन की वजह से वो कंडीशन हो रही है तो आपको ये पता चलेगा, कैसे पता चल पाएगा? आप जब उसके बारे में थोड़ा रिसर्च करोगे, पढ़ोगे, तब आपको पता चल पाएगा कि ये डिजीज तो इस जीन के वजह से हो रही है, राइट। तो इसके लिए भी ट्रांसजेनिक एनिमल्स का यूज किया जाता है। These are specifically made to serve as a model for human diseases so that आप इन्वेस्टिगेशन कर सको और नए ट्रीटमेंट लेकर के आ सको डिजीज के लिए, अगर वो पॉसिबल है तो। आज के टाइम पर बहुत सारे ट्रांसजेनिक मॉडल जो हैं आपको देखने को मिलते हैं जो कि ह्यूमन डिजीज को पता लगाते हैं, जैसे कि cancer, cystic fibrosis, rheumatoid arthritis and Alzheimer. Clear? Clear है आप सभी को? चलो उसके बाद बायोलॉजिकल प्रोडक्ट। अब हम लोग ट्रांसजेनिक एनिमल्स के थ्रू बायोलॉजिकल प्रोडक्ट भी बना सकते हैं, मतलब हमारे यूज के लिए कुछ प्रोडक्ट्स बना सकते हैं। अब एक बात बताओ कि इंसुलिन है, ठीक है, ह्यूमन इंसुलिन को हम बनवा सकते हैं, राइट, हम बनवा सकते हैं किसके थ्रू? बैक्टीरिया के थ्रू या पर्टिकुलर किसी भी आ, वेक्टर के थ्रू हम उसे बनवा सकते हैं। तो ये क्या हुआ, एक प्रोडक्ट ही तो मिल रहा है हमें, राइट। इसी तरीके से हम ट्रांसजेनिक एनिमल से भी कुछ ना कुछ प्रोडक्ट अपने लिए जब बनवाते हैं तो वहां पर भी ट्रांसजेनिक एनिमल यूज होते हैं, जैसे कि मेडिसिन वगैरह में यूज हो गए इन सब में। सो मेडिसिन चाहिए होती है किसी भी पर्टिकुलर ह्यूमन डिजीज के लिए जिसके पास बायोलॉजिकल प्रोडक्ट हो, लेकिन ऐसे प्रोडक्ट बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव होते हैं, राइट। ट्रांसजेनिक एनिमल जो प्रोड्यूस करते हैं यूजफुल बायोलॉजिकल प्रोडक्ट्स को, उनको हम बना सकते हैं, उन ट्रांसजेनिक एनिमल्स को बना सकते हैं by introduction of the portion of DNA. वो डीएनए जो कि कोड करेगा एक पर्टिकुलर प्रोडक्ट के लिए, हम पूरा डीएनए नहीं इंट्रोड्यूस करवा रहे क्योंकि बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव है, तो हम वो पर्टिकुलर सीक्वेंस डालेंगे डीएनए का जो कोड करेगा उस प्रोटीन के साथ या उस प्रोडक्ट के साथ जो कि हमें बनवाना है, राइट। एग्जाम्पल के तौर पर ह्यूमन प्रोटीन जो हमारा है अल्फा वन एंटीट्रिप्सिन, इसको यूज किया जाता है ताकि हम एम्फीसेमा की डिजीज को ट्रीट कर सकें। ये एक रेस्पिरेटरी डिसऑर्डर है, राइट। सिमिलरली ही हम आ, कुछ अटेम्प्ट्स किए जा रहे हैं ताकि हम फिनाइल केटोन्यूरिया की डिजीज के लिए भी ट्रीटमेंट बना सकें और सिस्टिक फिब्रियोसिस के लिए भी। 1997 में एक सबसे पहली, अगर आपसे कोई पूछ ले कि सबसे पहला ट्रांसजेनिक एनिमल क्या था, तो सबसे पहली ट्रांसजेनिक जो काउ थी वो थी, कौन बना था? रोजी। और रोजी इतनी खास क्यों थी? क्योंकि उसका जो दूध है, it is the produced human protein enriched milk. Human protein enriched milk यानी कि जो एक छोटा बच्चा होता है उसको जो मिल्क दिया जाता है उसके अंदर जितना अमाउंट ऑफ न्यूट्रिएंट होता है उतना ही यहाँ पर उससे भी ज्यादा इनफैक्ट आपको किसके अंदर, रोजी के मिल्क के अंदर देखने को मिल रहा था, 2.4 ग्राम पर लीटर। और ये बहुत ज्यादा अमाउंट में होता है। This, this protein is very high. 2.4 gram protein किसी के मिल्क में मिलना बहुत ज्यादा अच्छी बात है, it is very enriched, right? So the milk contained the human alpha lacta albumin and was nutritionally more balanced. ये याद रखना, एग्जाम के क्वेश्चंस होते हैं बच्चों, ये एग्जाम क्वेश्चन होते हैं कि क्या था उसके अंदर, ह्यूमन अल्फा, एक सेकेंड बच्चों, ह्यूमन अल्फा लैक्टा एल्ब्यूमिन बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और ये न्यूट्रिशनली भी ज्यादा बैलेंस था then the नेचुरल काउ मिल्क, जो नेचुरल काउ मिल्क है उससे ज़्यादा क्या था, स्टेबल था, उससे ज़्यादा एनरिच था, उससे ज़्यादा इसके अंदर क्या था, प्रोटीन था, राइट। उसके बाद वैक्सीन सेफ्टी के लिए भी, अगर कोई वैक्सीन बन रही है, अभी कोरोना का टाइम चल रहा है, वैक्सीन बन चुकी है, तो क्या उस वैक्सीन को डायरेक्टली ह्यूमन पे इस्तेमाल कर लिया गया? नहीं, उसको पहले आ, कुछ पर्टिकुलर ऑर्गेनिजम्स पे, कुछ पर्टिकुलर एनिमल्स पे यूज़ किया जाता है, जैसे कि चूहों पे सबसे ज़्यादा किया जाता है, चूहों को सेक्रीफाइस किया जाता है एक्सपेरिमेंट्स के लिए, सबसे ज़्यादा एक्सपेरिमेंट चूहों के ऊपर होते हैं। तो वैक्सीन सेफ्टी के लिए भी ट्रांसजेनिक एनिमल्स यूज़ होते हैं कि ताकि वैक्सीन सेफ तो है ना, सीधा ह्यूमंस को तो नहीं लगाई जा रही है, है ना। तो इसलिए हम सबसे पहले किस पे करेंगे, ट्रांसजेनिक एनिमल पे उस वैक्सीन का ट्राई करेंगे। So the transgenic mice are being developed, उनको बनाया जाता है ताकि हम टेस्ट कर सकें किसी भी वैक्सीन की सेफ्टी को before they are used on human, human पे यूज करने से पहले। जो ट्रांसजेनिक माइस होते हैं they are being use to test the safety of the polio vaccine. जो हमारी पोलियो वैक्सीन बनी थी उसकी सेफ्टी को पता लगाने के लिए भी उसको ट्रांसजेनिक माइस पर ही सबसे पहले यूज किया गया था, उसके बाद वो ह्यूमन्स पे यूज की गई। बहुत सारे अलग अलग ट्रायल्स आते हैं, उन ट्रायल्स पे होती है हमारी ये पर्टिकुलर वैक्सीन सेफ्टी की टेस्टिंग। ओके, ये नहीं होता कि आज वैक्सीन बन गई और कल ह्यूमंस को लगा दी गई, राइट। सो, अगर सक्सेसफुल हो जाती है, जब हम उस ट्रांसजेनिक एनिमल यानी कि उस माइस के ऊपर हम वो आ, हमारी वैक्सीन को हमने इंट्रोड्यूस करवाया, उसको हमने वैक्सीन को लगाया और उसके बाद अगर वो वैक्सीन काम कर जाती है, अगर रिलायबल है, तभी उसको रिप्लेस कर सकते हैं by the use of monkeys. एक second, it can be replaced by the use of monkeys to test the safety batches of the vaccine. यानी कि माइस के बाद सेकेंड स्टेज क्या जाएगी, मंकी, क्योंकि ह्यूमंस से ज़्यादा रिलेटेड कौन है, मंकी है, तो मंकी के ऊपर की जाएगी, उसके बाद ह्यूमंस को लगाई जाती है, ठीक है। उसके बाद केमिकल सेफ्टी टेस्टिंग, इसका मतलब क्या हुआ, केमिकल सेफ्टी टेस्टिंग का मतलब हुआ कि कोई भी केमिकल कितना सेफ है, कोई भी केमिकल आपके यूज के लिए कितना सेफ है, इसका भी पता लगाया जाता है किसके थ्रू, ट्रांसजेनिक एनिमल्स के through. This is known as toxicity या safety testing. The procedure is same, same होता है जैसा वैक्सीन में कर रहे थे ना वैसे ही होता है, या फिर आप किसी भी ड्रग्स के लिए चेक करते हो, किसी मेडिसिन को बनाने से पहले जो उसकी पर्टिकुलर स्पेसिफिकेशन देखते हो, वही सेम यहाँ पर भी होती है। ट्रांसजेनिक एनिमल्स को बनाया जाता है जिनके पास ऐसे जीन्स होती हैं which can make them more sensitive, किसी भी सब्सटेंस के लिए ज़्यादा सेंसिटिव बना सकते हैं than the non transgenic animal. और ये जो होते हैं these are particularly expose to the toxic substances, और इनके अफेक्ट, इनके ऊपर जो इफेक्ट होते हैं, यानी कि कोई भी अगर समझ लो चूहा है, उसके ऊपर आपने ऐसा टॉक्सिक सब्सटेंस डाल दिया जिससे कि आप देखना चाहते हो कि इससे इसका क्या इफेक्ट होगा, ए, ये सब्सटेंस कितना टॉक्सिक है और इससे क्या-क्या इफेक्ट पड़ सकता है, किस पर्टिकुलर ऑर्गन पे जाकर ये इफेक्ट कर रहा है, तो वो भी आप लोग किस पर देखते हो, इन पर्टिकुलर ट्रांसजेनिक एनिमल्स पर ही देखते हो। Then the toxicity testing in such animal will allow us to obtain result in less time. ठीक है, कम समय में हमें इन पर्टिकुलर एनिमल्स के ऊपर टॉक्सिसिटी टेस्ट करना होता है और हमें कम टाइम में ही रिजल्ट मिल जाता है।
अब देखो इतनी सारी चीज़ें हो रही हैं, इतनी रिजल्ट, इतनी, अ, एक्सपेरिमेंट्स हो रहे हैं, इतनी रिसर्चेज हो रही हैं। अब इन रिसर्चेज के टाइम पर ऐसा तो नहीं है ना आपने किसी भी एनिमल को उठाया उसको ट्रांसजेनिक बनाने निकल पड़े, नहीं ना। तो अगर कोई काम आप कर रहे हो तो उसके एथिकल इश्यूज ऑब्वियसली आते ही हैं कि भाई आप ऐसे ही किसी भी जानवर को नहीं मार सकते, ठीक है, आपको उसकी परमिशन लेनी होगी, प्रॉपर कमेटी होती है जिससे आपको परमिशन लेनी होती है, और वो भी जेन्युइन लोगों को ही परमिशन मिलती है जो ऑब्वियसली पहले से या फिर वो जो ऑलरेडी इस फील्ड में है, जो रिसर्च करेंगे, सिर्फ उनको परमिशन मिलती है। तो ऐसे कुछ एथिकल इश्यूज आते हैं। The manipulation of living organism by the human race can not go any further without regulation. इसका मतलब क्या हुआ कि अगर ह्यूमंस पे लिमिट ना लगाई जाए तो वो ऐसे सेल्फिश लोग हैं जो अपने बेनिफिट के लिए, अपनी नॉलेज के लिए, अपने रिसर्च के लिए किसी भी लिविंग ऑर्गेनिज्म को मार देंगे, वो रुकेंगे नहीं, राइट। तो इसीलिए कुछ एथिकल स्टैंडर्ड्स जो हैं वो ज़रूरी हैं ताकि मोरालिटी बरकरार रहे ह्यूमन एक्टिविटीज़ की, और जो हेल्प करेगी या हार्म नहीं करने देगी ऑर्गेनिज्म को, लिविंग ऑर्गेनिज्म को, right. Going beyond the morality of such issues, the biological significance of such thing is also very important. यानी कि अगर हम ये देखें कि यार हम तो इस एनिमल को मार ही नहीं सकते तो क्या होगा, क्या हमें बायो की नॉलेज और मिल पाएगी? नहीं मिल पाएगी। तो हमारे लिए चीज़ों के बारे में जानना भी ज़रूरी है कि हम biotechnology को कैसे यूज़ कर सकते हैं, किस तरीके से नया जीन बना सकते हैं, किस तरीके से रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी कर सकते हैं, किस तरीके से ये केमिकल इस पर्टिकुलर ऑर्गेनिज्म पर वर्क करेगा। लेकिन उसके साथ साथ उससे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये भी होता है कि हम एथिकल इशूज़ को, मतलब एथिकल कंडीशंस को याद रखें कि भाई आप यूज़ करो, ठीक है, आप एक्सपेरिमेंट करो, रिसर्च करो, लेकिन एक्सप्लॉइट, ओवर एक्सप्लॉइटेशन मत करो, ज़्यादा यूज़ मत करो, जितनी ज़रूरत है सिर्फ उतना करो। ये नहीं है आप यूज़ करे जा रहे हो, बनाए जा रहे हो, यूज़ करे जा रहे हो, इससे क्या होगा, हार्म होगा उन पर्टिकुलर एनिमल्स को, ऑर्गेनिजम्स को, right. Genetic modification of organism can have unpredictable result when such organism are introduced into the ecosystem. इसका मतलब क्या हुआ कि किस तरीके से जेनेटिकली मॉडिफाई कर रहा है वो ऑर्गेनिज्म, ये इसके जो रिजल्ट आते हैं बहुत अनप्रिडिक्टेबल आते हैं, आपको खुद को नहीं पता होता कि ये जो पर्टिकुलर ऑर्गेनिज्म है वो किस तरीके से रिएक्ट करेगा जब आप उसको इंट्रोड्यूस करोगे इकोसिस्टम के अंदर, ठीक है, क्योंकि आपने उसको अलग से बनाया है, आपने उसकी नेचुरल कंडीशन को नहीं लिया, आपने उसके अंदर एक अलग से जीन एंटर करवाया है जो कि अब वो ऑर्गेनिज्म उसी जीन को एक्सप्रेस करेगा, है ना। तो आपको नहीं पता कि किस तरीके से रिएक्ट करेगा, उसी रिएक्शन को जानने के लिए तो आपने एक्सपेरिमेंट किए हैं, राइट। उसके बाद देयरफॉर यहाँ पर एक कमेटी होती है, the Indian government, Indian government ने सेटअप किया है एक ऐसा ऑर्गेनाइजेशन, एक ऐसी कमेटी जैसे कि GEAC, genetic engineering approval cavity, sorry <laughs> committee not cavity, genetic engineering approval committee. This will make decision regarding the validity of genetic यानी कि GM research and the safety of introducing GM organism for public services, यानी कि कितने सेफ है वो ऑर्गेनिज्म पब्लिक सर्विसेज के यूज के लिए, उसके साथ साथ किस किस ऑर्गेनिज्म को आप यूज कर सकते हो, आपको परमिशन मिलेगी या नहीं मिलेगी उस ऑर्गेनिज्म को यूज करने, क्योंकि at the end of the day आप उस ऑर्गेनिज्म को मार ही तो रहे हो एक तरीके से, है ना, तो उसकी भी परमिशन लेनी पड़ती है। नाउ द मॉडिफिकेशन या usage of living organism for public services, यानी कि फूड के लिए, मेडिसिन के लिए, ये सब कुछ ऐसे एग्जाम्पल हैं कि इनके लिए it is also created problem with patent granted for the same, यानी कि क्या होगा अगर वो ऑर्गेनिज्म के लिए पेटेंट यानी कि परमिशन दे दी, पेटेंट का मतलब परमिशन होता है, परमिशन दे दी गई तो कहीं ना कहीं ओवर एक्सप्लॉयटेशन नहीं करना है, right. So there is growing public anger that certain companies are being granted patent for product and technology that make use of the genetic material, plant and other biological pro-, uh, resources that have long been identified, developed and used by the farmers and indigenous people of a specific region and country. इसका मतलब क्या हुआ कि ये पर्टिकुलर, ये पर्टिकुलर कमेटी GEAC ये आपको क्या पेटेंट देती है, आपको परमिशन देती है कि ये चीज़ हाँ आपकी ही है या आप इस चीज़ को अपने रिसर्च में यूज़ कर सकते हो, इस ऑर्गेनिज्म को यूज़ कर सकते हो। लेकिन बहुत ज़्यादा पब्लिक एंगर क्रिएट हो जाता है किसके लिए, मारामारी हो जाती है किसके लिए, एक अग्रीमेंट के लिए, ठीक है। हर एक कंपनी यहाँ पर लड़ रही है कि किसी भी पर्टिकुलर चीज़ का जो कॉपीराइट है वो उसे मिल जाए, है ना, पेटेंट उसको मिल जाए, ठीक है। इससे क्या होता है कि अगर किसी भी कंट्री ने एक पट, समझ लो राइस है, राइस का भी यहाँ पर एग्जांपल आएगा, राइस को किसी कंट्री ने अगर उसने, आ, उसके कॉपीराइट खरीद लिए तो आपको क्या करना होगा, आप उस कंट्री की परमिशन के बिना राइस को बेच नहीं पाओगे, आप राइस को यूज नहीं कर पाओगे, आपको उस कंट्री से खरीदना पड़ेगा, है ना, क्योंकि आपके पास उसके एग्रीमेंट ही नहीं है, आपके पास उसका पेटेंट ही नहीं है, परमिशन ही नहीं है, तो आप कैसे उसको बेच पाओगे, है ना। क्लियर? तो यही चीज होती है। राइस का एग्जाम्पल लेते हैं। राइस एक बहुत इंपॉर्टेंट फूड ग्रेन है, the presence of which goes back to thousands of years in Asia's agriculture history. Asia की एग्रीकल्चरल हिस्ट्री में देखा गया है कि अराउंड थाउजेंड्स ऑफ, हजारों सालों पहले से राइस को जो है उगाया जा रहा है। There are an estimated 2000 varieties of rice in India alone. सिर्फ इंडिया, इंडिया के अंदर 2 लाख से ज्यादा वेराइटी है राइस की, चावल की, right. The diversity of rice in India is one of the richest in the world. यानी कि इंडिया के अंदर जितने टाइप के आपको राइस देखने को मिलते हैं वो पूरे वर्ल्ड के अंदर वन ऑफ द रिचेस्ट हैं, यानी कि बहुत ज़्यादा वैरायटी आपको देखने को मिलती है चावल में, अलग-अलग टाइप के आपको चावल देखने को मिलते हैं। बासमती राइस जो है is distinct for its unique aroma, यानी कि इसका एक, अ, प्रॉपर अरोमा यानी कि कलर, इसकी स्मेल प्लस इसका फ्लेवर, राइट। तो ये बासमती राइस का कुछ कैरेक्टरिस्टिक हैं। And there are 27 documented varieties of basmati are grown in India. यानी कि डॉक्यूमेंटेड वेराइटीज का मतलब क्या है कि डॉक्यूमेंट में ऑलरेडी चढ़वा चुके हो कि इंडिया के अंदर भाई ये बासमती की ये, ये क्वालिटी हम उगाते हैं। ओके, क्लियर? तो अराउंड 27 जो आपकी वैरायटी ऑफ बासमती राइस है वो सिर्फ और सिर्फ इंडिया में ही ग्रो की जा रही है। Now there is reference to basmati in ancient text. Ancient text में बासमती चावल का, बासमती का जिक्र है पुराने ज़माने के किताबों में, प्लस फोल्कलोर यानी कि गानों में एंड पोइट्रीज में, ठीक है, कविताओं में। It as it has been grown for century. ऐसा क्यों है, पुराने ज़माने में बासमती का जिक्र क्यों है? क्योंकि ये सालों से हम उगाते हुए आए हैं, इंडिया के फार्मर्स सालों से इसे उगाते हुए आए हैं, राइट। सो 1997 में हमारे साथ एक धोखाधड़ी की गई, एक अमेरिकन कंपनी थी जिसने राइट्स ले लिए, बासमती चावल के राइट्स ले लिए यूएस से ही और अपने ट्रेडमार्क ऑफिस से। इससे क्या हुआ कि वो कंट्री को, एक सेकेंड, इससे क्या हुआ, उस कंट्री को एक क्या मिल गया, एक पावर मिल गई कि वो इन नए वैरायटी ऑफ बासमती को बेच सकते हैं, जबकि वो कोई न्यू वैरायटी नहीं थी। उन्होंने क्या किया कि आ, अपने यूएस पेटेंट उन्होंने ले लिया, ट्रेडमार्क ऑफिस गए, वहां पर उन्होंने इंडिया से ही खरीदा हुआ चावल उन्हें दिखा दिया, बासमती दिखा दिया, और वहां के ऑफिस, ट्रेडमार्क ऑफिस ने उस पर ठप्पा लगा दिया कि ये इन्हीं का है। उन्होंने क्या कहा, ये नई वैरायटी है बासमती की, हमने इसकी ब्रीडिंग कराई है और हमारे लिए ये नया तरीका है, नए बासमती हमने इंट्रोड्यूस किए, हमने डिस्कवर किए, तो उनको उसका पेटेंट मिल गया और इंडिया वालों को इसकी खबर भी नहीं थी। तो इसकी वजह से क्या हुआ कि अब बासमती बेचने के लिए पहले अमेरिकन, उस अमेरिकन कंपनी की परमिशन की जरूरत पड़ती है, right. So basmati in the US and abroad. Now this, ये जो नई वैरायटी थी बासमती की, ये एक्चुअली में इंडिया के फार्मर्स की थी, ठीक है, यहां से खरीद कर वो लेकर के गए थे और उन्होंने क्या किया, इस इंडियन बासमती को क्रॉस करवा दिया सेमी ड्वार्फ वैरायटी के साथ और फिर क्लेम किया, ये बोला कि ये हमारी इन्वेंशन है और आ नोवेलिटी, यानी कि हमने इन्वेंट किया है इसको, right. The patent extend to functional equivalent. Patent क्या हुआ कि भाई इक्विवेलेंट तक इंक्रीज हो गया, उनके लिए वो हो गया, implying that other people selling basmati rice could be restricted by the patent. इसका मतलब क्या हुआ, पेटेंट आगे बढ़ा, परमिशन आगे बढ़ी और ये कह दिया गया कि और दूसरे लोग जो इस कंपनी के अलावा बेचते हैं बासमती राइस को, उनके ऊपर रेस्ट्रिक्शन लगा दी जाएगी, वो नहीं बेच पाएंगे, उन्हें पहले परमिशन लेनी होगी अमेरिकन कंपनी की। तो आप देख सकते हो कितना बड़ा, कितनी बड़ी धोखाधड़ी की गई कि सिर्फ और सिर्फ एक आ, इंडिया में कितने सालों से बनाया जा रहा था बासमती राइस, कितने सालों से उगाया जा रहा था, लेकिन सिर्फ उनके पास डॉक्यूमेंटेड फॉर्म में पेटेंट नहीं था, परमिशन नहीं थी, तो किसी और ने उसका फायदा उठाया और अब वो बासमती राइस उनके लिए है। ठीक है, हमें अपनी ही बनाई हुई चीज़ के लिए पैसा देना पड़ेगा। उसके बाद बहुत सारे अटेम्प्ट किए गए हमारी आ, कुछ यूजेस के लिए, प्रोडक्ट्स के लिए, जैसे कि हमारी इंडियन ट्रेडिशनल मेडिसिन हो गई, हर्बल मेडिसिन हो गई, जैसे कि टर्मरिक हो गया, हल्दी हो गई, नीम हो गया। लेकिन जैसा हमारे बासमती राइस के साथ हुआ था वैसा हमने यहाँ पर नहीं होने दिया, राइट, वैसा ही हमने यहाँ पर नहीं होने दिया। हमने क्या किया, जल्दी से इमीडिएटली काउंटर किया उस पेटेंट एप्लीकेशन को, यानी कि रद्द कर दिया, और दूसरी कंट्रीज जो हैं उनको इन कैश, उनको क्या कहा कि आपको अगर हमारी आ, हल्दी और हमारी नीम चाहिए तो आपको पैसे देने होंगे, ठीक है, आपको पैसे देने होंगे, हमारी चीज़ के लिए हमें पैसे देने होंगे, तभी आप इस चीज़ को बेच सकते हो या आप इस चीज़ को हमसे खरीद सकते हो, राइट। तो ये यहाँ पर इंडिया की आंखें खुल गई थी, उन्हें एक गलती से वो सीख चुके थे। उसके बाद बायो पायरेसी क्या होता है? काला धंधा, ठीक है। पायरेसी का मतलब, पायरेसी का मतलब क्या होता है? काला धंधा। और जब biology के प्रोडक्ट्स में आप काला धंधा करिए तो इट इज बायोपायरेसी। ये एक ऐसा टर्म होता है which is use to refer the use of bio resources. Bio resources के यूज को जो कि काफ़ी सारी मल्टीनेशनल कंपनी और दूसरी ऑर्गेनाइजेशन करती हैं, बिना किसी प्रॉपर ऑथराइजेशन के, बिना किसी प्रॉपर परमिशन के, from the countries and people concern without compensatory payment. इसका मतलब क्या हुआ, जैसे कि आप लोगों का इंडिया के बासमती राइस थे, राइस का एग्जाम्पल लेकर चलो, उसको अगर वो अमेरिकन कंपनी बिना, पहली बात तो उसने गलत ही किया था, उसने इंडिया की चीज़ को ही बेचना शुरू कर दिया था, बस झूठा उसने वो ले लिया, पेटेंट जल्दी जाकर ले लिया, इंडिया नहीं ले पाई, ठीक है। अगर उसके पास वो पेटेंट ना होता, वो परमिशन ना होती और तब भी वो वहां पर बेच रहा होता, वो अमेरिकन कंपनी तब भी उस राइस को अगर बेच रही होती तो वो कहलाती बायोपायरेसी, क्योंकि वो चोरी छुपे बेच रहे हैं और वहां के जहां का वो पर्टिकुलर प्रोडक्ट है, यानी कि इंडिया के अगर वो राइस है तो उसको उसने इंडिया के फार्मर्स को पैसे भी नहीं दिए, है ना। कंपनसेटरी पेमेंट मतलब पैसे भी नहीं दिए और चीजें भी बेच रहे हो, right. So most of the industrial nation are rich. जितने भी इंडस्ट्रियल नेशंस हैं वो रिच तो हैं, पैसा तो है उनके पास, but they are poor in biodiversity, यानी कि बायोडाइवर्सिटी में कहीं ना कहीं वो पीछे रह जा रहे हैं, ट्रेडिशनल नॉलेज में कहीं ना कहीं पीछे रह जाते हैं। जबकि जो आपकी डेवलपिंग कंट्रीज है, जो अभी आगे बढ़ रही हैं, जो भले ही ज़्यादा रिच नहीं है, ये अंडर डेवलप हैं, ठीक है, ये रिच नहीं है, ज़्यादा पैसे वाली नहीं है, बट इनके पास क्या है, बायोडाइवर्सिटी में बहुत ज़्यादा रिच है, यानी कि इनके पास स्कोप है, ये अभी भी बहुत सारी नई नई चीज़ें डिस्कवर कर सकते हैं और ट्रेडिशनल नॉलेज भी है इनके पास which is related to bio resources. Now traditional knowledge जो होगी which is related to bio resources, इसको हम एक्सप्लॉइट कर सकते हैं टू डेवलप मॉडर्न एप्लीकेशन, यानी कि अलग अलग नई नए तरीके, नए नए तरीके, नई नई ब्रीडिंग करवा सकते हैं, नई स्पीशीज क्रिएट कर सकते हैं, ठीक है, ट्रांसजेनिक एनिमल्स बना सकते हैं, ट्रांसजेनिक प्लांट्स बना सकते हैं। इस तरीके से, इस तरीके से जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिजम्स हम बना सकते हैं, right. So it can also be use to save time, time को बचाने के लिए, मेहनत को बचाने के लिए और पैसे यानी कि खर्च को बचाने के लिए ड्यूरिंग देयर कमर्शलाइजेशन, यानी कि उसे बनाकर उसे हम बेचेंगे और जब बेचेंगे तो हम ये कहेंगे हमें प्रॉपर पैसे दो, हमारा शेयर दो, तो क्या होगा हमारे लिए, वो डेवलपिंग कंट्रीज के लिए ही तो बेनिफिट होगा, है ना। There has been growing realisation, क्यों ऐसा क्यों किया जाएगा? क्योंकि धीरे धीरे रियलाइज होना शुरू हो गया कि इनजस्टिस हो रहा है, इनएडिकेट कंपनसेशन दिया जा रहा है। इनजस्टिस मतलब अन्याय हो रहा है फार्मर्स के साथ। उसके साथ साथ इनएडिकेट कंपनसेशन मतलब कि 90% अगर शेयर, अ, 100% अगर कोई चीज़ बची है तो उसका 90 से 85% वो लोग रख ले रहे हैं, सिर्फ 10 से 15% ही उन फार्मर्स को या उन पर्टिकुलर, अ, कंपनीज को मिल पा रहा है। तो ये इनएडिकेट कंपनसेशन हुआ, या फिर उन्हें पैसे ही पे नहीं किए जा रहे हैं। बेनिफिट शेयरिंग जो है बहुत खराब है between developed and developing countries. जो कंट्री ऑलरेडी डेवलप है वो प्रॉपर पैसे नहीं दे रही हैं डेवलपिंग कंट्रीज को, इसीलिए भले ही डेवलपिंग कंट्रीज के पास बहुत सारी रिसोर्सेज हैं लेकिन उनकी चीज़ें जब सस्ते में जा रही हैं तो वो और ज़्यादा पुअर होती जा रही हैं, ठीक है। इसीलिए कुछ नेशंस जो हैं, जो डेवलप, उन नेशंस ने क्या किया, लॉज को डेवलप किया ताकि ऐसी कंडीशन ना हो सके, अनऑथराइज्ड एक्सप्लॉयटेशन उनके रिसोर्सेज का ना हो सके और ट्रेडिशनल नॉलेज को इस तरीके से यूज़ ना किया जा सके। यानी कि अगर हमारे देश से तुम कुछ लेकर के जा रहे हो तो सबसे पहली चीज़ कि तुम्हें उसके पैसे देने होंगे और हमारे हक के पैसे देने होंगे, अदरवाइज हम वो चीज़ तुम्हें नहीं बेचेंगे, right. The Indian, Indian parliament ने भी रिसेंटली क्लियर किया है सेकेंड अमेंडमेंट को of the Indian patent bill, ठीक है, जिसकी वजह से क्या होगा, that take such issues into consideration, biopiracy और आपका ये, आ, इनजस्टिस होना, इन, इनएडिक्वेट कंपनसेशन, इन सब के खिलाफ ये सारी चीज़ें इस लॉ के अंदर आ जाएंगी, including patent terms and emergency provision and result of development initiative, ठीक है, क्लियर क्लियर है ये चीज़। चलो तो इसी के साथ हमारा चैप्टर जो है वो खत्म होता है। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी, तो प्लीज़ एक बार लाइक तो कर ही दो, सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर दो। मिलते हैं नए चैप्टर के साथ। With that said, thank you so much, have a good day, bye bye.